रेल्वे ने हावडा न्यू जलपाई गुड़ी वंदे भारत एक्सप्रेस का फाइनल रिवाइज सेड्यूल जारी किया है बताया जा रहा है कि यह सेमी हाई स्पीड ट्रेन बोलपूर सांतिन केतन मालदा टाउन और बरसोई इस्टेशन पर इस्टोपेज होगा यह वंदे भारत एक्सप्रेस हावडा से रवाना होने के बाद दानाकुनी रूट पर चलेगी उसके बाद कमार कुंडू, मसाग्राम, बर्दवान, खाना, बोलपूर इस्टेशन रूट तै हुआ है उसके बाद अहमदपूर, सैथिया, रामपूरहाट, सह न्यू फरक्का होते हुए मालदा टाउन इस्टोपेज दिया है उसके बाद फिर मुकुरिया, किसन गंच और अलू अबाडी रोड होते हुए न्यू जलपाई गुड़ी पहुँचेगी रेल मंत्राले की नई अधिसुचने के मताबिक, बंदे भारत एक्सप्रेस पुद्वार को छोड़ कर सबता के आन्य च्छे दिन चलेगी यह सुबह, 5 बच कर 55 मिनिट में हावडा से चल कर, दोपहर 1 बच कर 25 मिनिट में न्यू जलपाई गुड़ी पहुँचेगी फिट दोपहर 3 बच कर 5 मिनिट में न्यू जलपाई गुड़ी से चल कर, रात 10 बच कर 35 मिनिट में हावडा में प्रवेस करेगी आम तोर पर तेज या सुपरफास्ट ट्रेनों में एक से अधिक इस्टॉप नहीं होते, लेकिन इस्टॉपेज को लेकर तरह तरह की मांगे राजनितिक लाब के लिए आते रहती है कई बार सरकार के लिए उस मांग को मानना मुश्किल हो जाता है, उद्धारन के लिए जब राजधानी एक्सप्रेस कोलकाता से दिल्ली के लिए सुरू की गई थी, तब इस्टॉप की संक्या एक थी, लेकिन विबिन राजनितिक दलों के नेताओं की रुची और मांगों क लेकर ठाराओं की संक्या बढ़ती चली गई, नतीजतन राजधानी की यात्रा का समय धिरे धिरे लंबा हो रहा है, अब इसलिए राजधानी में अब वह गती नहीं रही है, इसकी जगह सताब्दिय दुरंतों एक्सप्रेस ने ले ली है, हाला कि राजनितिक लाब हासिल क करने के लिए भविस्य में इस्थिती भी वैसी ही हो सकती है,